हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज YouTube के पार्टनर प्रोग्राम के बारे में बात करने वाले हैं, यानी YouTube monetization के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपके YouTube चैनल पे 4000 घंटे का वॉच टाइम अगर कंप्लीट नहीं हुआ है, या फिर अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हैं, आपने अभी तक YouTube पे कोई भी ऐसा YouTube चैनल नहीं बनाया जो मोनेटाइज हो गया है, जिससे अर्निंग हो रहा है, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखिए, क्योंकि एक बहुत अच्छा और यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि जब आप एक YouTube चैनल बनाते हैं तो उसमें आप यहाँ पे अगर आप अपने YouTube चैनल से पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना होता है और साथ में आपको 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करना होता है। अगर आप लॉन्ग वीडियो के थ्रू अगर मोनेटाइज करना चाहते हैं और ये दोनों चीज़ कंप्लीट करते हैं तो आप अपने YouTube चैनल को फुल्ली मोनेटाइज करके पैसे कमा सकते हैं। अगर आपको 50% मोनेटाइजेशन करना है तो आपको 3000 घंटे का वॉच टाइम और 500 सब्सक्राइबर अगर पूरा करते हैं तो आप अपने YouTube चैनल को 50% के लिए मोनेटाइज कर सकते हैं। तो ये है लॉन्ग वीडियो के लिए। अब शॉर्ट वीडियो के लिए क्या है, तो शॉर्ट वीडियो के लिए है कि अगर आप यहाँ पे 10 मिलियन व्यूज़ कंप्लीट करते हैं लास्ट 3 महीने के अंदर तो आप अपने YouTube चैनल को मोनेटाइज कर सकते हैं। अब जब आप अपने YouTube चैनल पे ये क्राइटेरिया पूरा कर लेते हैं, जैसे 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा कर लेते हैं और 1000 सब्सक्राइबर पूरा कर लेते हैं, तो आप अपने YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं। और यहाँ पे जैसे आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि भैया मैंने यहाँ पे अपना YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दिया, अब कितना टाइम लगेगा मेरे YouTube चैनल को मोनेटाइज होने के लिए। तो यहाँ पे 2-3 प्रॉब्लम भी होता है जो आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसे सबसे पहले तो यहाँ पे जब आपका YouTube चैनल यहाँ पे 4000 घंटे का वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर पूरा कर लिया, अब आपने अपना YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दिया। अब अप्लाई कर, जब कर देते हैं तो आपका YouTube चैनल यहाँ पे रिव्यू के लिए जाता है। और यहाँ पे अगर यहाँ पे क्या-क्या प्रॉब्लम होता है, सबसे पहले तो एक रीयूज्ड कंटेंट का प्रॉब्लम आता है। ये कैसे आता है, तो अगर आप अपने ही खुद के वीडियो को अगर दो YouTube चैनल पे अपलोड करेंगे, एक सेम वीडियो को दो YouTube चैनल पे अपलोड कर रहे हैं और YouTube को पता चलता है तो आपको रीयूज्ड कंटेंट का प्रॉब्लम लगा देगा। दूसरा ये है कि अगर आप दूसरे का वीडियो डाउनलोड करके उसमें एडिट करके और उसमें अगर आप गाना वगैरह चेंज कर देते हो और फिर अपलोड करते हैं YouTube पे, तो भी आपको रीयूज्ड कंटेंट का प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। अब ये प्रॉब्लम है रीयूज्ड कंटेंट का। दूसरा प्रॉब्लम क्या आता है कि आपका जो YouTube चैनल आपने बनाया उसमें एडसेंस अकाउंट लिंक करना होता है, तो आपका यहाँ पे क्या होता है कि आपका बता देता है सेकंड स्टेप में एरर, और वो कब होता है जब आप दो एडसेंस अकाउंट को सेम नाम से बना लेते हैं और एक ही फ़ोन के अंदर बना लेते हैं, तो ये प्रॉब्लम आता है। अब तीसरा प्रॉब्लम क्या आता है कि आप अपने YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो रिजेक्ट कर देता है। क्यों रिजेक्ट कर देता है? क्योंकि आपने जो 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा किया था वो पीछे से कम होना स्टार्ट हो जाता है और वो फिर 3800 घंटा रह जाता है, फिर 3700 घंटा हो जाता है। तो इस तरीके से यूट्यूब रिजेक्ट कर देता है, जो मेरे साथ हुआ था और मैंने ये आप लोग के साथ शेयर किया। तो ये कुछ प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे ये भी होता है कि आपका मान लेते हैं कि आपका YouTube चैनल पे 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा है और आपने यहाँ पे क्या किया, अपने YouTube चैनल को मोनेटाइज कर दिया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अप्लाई कर दिया है।
अब यहाँ पे कितना टाइम लगता है मोनेटाइजेशन के लिए अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो, तो अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आठ घंटे के अंदर आपका YouTube चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। ये जो चैनल आप लोग को देखने के लिए मिल रहा है, ये मैंने अप्लाई किया था सुबह के सुबह के बारह दस से ग्यारह बजे मैंने यहाँ पे अप्लाई किया और रात के नौ बजे मोनेटाइज हो गया चैनल। आप यहाँ पे घंटा कैलकुलेट कर लीजिए कि सुबह के ग्यारह ए एम में मैंने अप्लाई किया और नौ बज के नौ बजे मतलब नौ पी एम में यहाँ पे चैनल मोनेटाइज हो गया। तो कितना टाइम लगा, तो इतना इतना टाइम में चैनल मोनेटाइज हो जाता है अगर आपके चैनल पे कोई भी दिक्कत नहीं है। अब एक और चीज़ बताता हूँ, जब आपका YouTube चैनल मोनेटाइज हो गया है, अब आप अपने YouTube चैनल पे सारे एड्स को ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपने वीडियो अपलोड कर रखा है तो यहाँ पे आपको एड्स को खुद से ऑन करना पड़ेगा, तभी आपके वीडियोज़ पे ऐड आएगा और फिर आप अर्निंग कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग ऑप्शन, जैसे शॉर्ट फीड ऐड है, फिर यहाँ पे membership है, ये सबको आपको एक एक करके एनेबल करना है। मैंने यहाँ पे एक जो लॉन्ग वीडियो जो यहाँ पे वीडियो के अंदर ऐड आता है वो मैंने एनेबल कर दिया है। तो इसको भी कैसे एनेबल करना है ये भी खुद से करना पड़ता है, तो ये भी बता देता हूँ आप लोग के साथ। तो यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लेकर के रखा है, वो आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जब ये YouTube चैनल मोनेटाइज हुआ था तो टाइम हो रहा था आठ बज के संतावन मिनट। तो मैंने यहाँ पे इसका जो लॉन्ग यहाँ पे वीडियो के अंदर जो एड्स आता है वो मैंने ऑन किया। तो यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आप लोग को मिलेगा वॉच पेज एड्स। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि आप इसको एनेबल करना चाहते हैं तो हाँ, आपको अर्निंग करना है तो इसको एनेबल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टर्न ऑन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो YouTube का जो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन है पूरा, वो आपको यहाँ पे पूरा देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप इसको रीड करना चाहते हैं तो रीड कर सकते हैं। यहाँ पे किस तरीके से है वो आपको बताया जा रहा है, जैसे यहाँ पे रेवेन्यू किस तरीके से शेयर होता है, कितना परसेंट आपको मिलता है, कितना परसेंट यूट्यूब रख रहा है, वो सारा डिटेल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो आप इसको अच्छे से ध्यान से पढ़ सकते हैं। अगर आपको यूट्यूब एडसेंस और रेवेन्यू मॉडल के बारे में अच्छे से जानना है तो इसको पढ़ सकते हैं। आप जैसे यहाँ पे पढ़ लेते हैं तो नीचे आपको एक चेकबॉक्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टिक करना है और यहाँ पे एक्सेप्ट एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे इस तरीके का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे बता रहा है कि अगर आप आप यहाँ पे वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो आपके वीडियो में किस तरीके का एड्स आएगा। सबसे पहले तो स्किपेबल एड्स आएगा, जो आप फाइव सेकंड के अंदर जो ऐड आता है और उसको स्किप करते हैं तो वो आएगा। फिर नॉन स्किपेबल ऐड आता है जो यहाँ पे पाँच छः सेकंड का होता है और उसको आप स्किप नहीं कर सकते। फिर डिस्प्ले ऐड आता है, मतलब यहाँ पे कोई भी आप आपका मान लेते हैं कि वीडियो चल रहा है तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन का यहाँ पे ऐड आ जाता है और इधर इंस्टॉल का ऑप्शन आता है, तो वो है डिस्प्ले ऐड। फिर यहाँ पे प्री रोल है, मिड रोल है और पोस्ट रोल है। ये क्या है, तो अगर आप आठ मिनट से लंबा वीडियो बनाते हैं तो ये वीडियो ऐड आपके वीडियोस के अंदर ऑटोमेटिक यहाँ पे लगा दिया जाता है। तो ये इस तरीके का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे आपने सारा कुछ देख लिया है। तो मेरा यहाँ पे आठ मिनट से ज़्यादा वीडियो था तो यहाँ पे देख सकते हैं Place ad during video, mid roll ad भी है, तो इस पर टिक करना है और नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे बता रहा है कि आपका जितना भी यहाँ पे वीडियो है आपके चैनल पे, सारे वीडियोस का एड्स ऑन होने जाना चाहिए। तो यहाँ पे है all of my existing videos, तो जो भी मेरे चैनल पे वीडियोस है सारे वीडियो का एड ऑन होना चाहिए। तो इस पर टिक करके आपको क्या करना है, मोनेटाइज ऑल पे क्लिक करना है। या फिर आपको ऐसा करना है कि कोई एक एक दो दो तीन तीन वीडियो आपको मोनेटाइज करना सेलेक्ट करके, तो I will choose का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। फिर वीडियो का लिस्ट आ जाएगा कि कौन कौन से वीडियो का एड आप ऑन करना चाहते हैं, मोनेटाइज करना चाहते हैं, तो उसको सेलेक्ट करना है और फिर मोनेटाइज के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो फिर इस तरीके से ऑप्शन आएगा और आपके चैनल का जो यहाँ पे पेज एड्स है वो एनेबल हो गया है। तो बहुत ही आसानी से आप इसको एनेबल कर सकते हैं। और ये कब होगा, तो जब आपका YouTube चैनल मोनेटाइज हो जाता है उसके बाद होता है। और यहाँ पे पहले दूसरे तरीके से था, नया अपडेट में इस तरीके से था जो मैंने आप लोग के साथ शेयर कर दिया। अब अगर आप यहाँ पे अपने चैनल पे शॉर्ट वीडियोज़ अपलोड करते हैं और उसमें भी मोनेटाइज करना चाहते हैं, उसको भी, उससे भी पैसे कमाना चाहते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं शॉर्ट फीड एड्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर से टर्न ऑन का ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से आपको YouTube का जो शॉर्ट का यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन वो देखने के लिए मिलता है। तो इसको आप अच्छे से यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि इसमें रेवेन्यू शेयर किस तरीके से होता है, कितना परसेंट YouTube रख रहा है, कितना परसेंट आपको मिलता है, ये सारा कुछ आपको देखने के लिए मिलता है। फिर यहाँ पे I accept का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर चेक करना है और एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर से आपके आपके चैनल पे जो शॉर्ट फीड ऐड है वो भी एनेबल हो गया और आपने जो भी शॉर्ट वीडियो अपलोड किया है वो वो मोनेटाइज हो गया, उसमें ऐड आएगा तो आपको पैसा मिलेगा। आप membership भी एनेबल करना है तो इसके लिए आपको एक अलग से लॉन्ग प्रोसेस थोड़ा होता है, तो ये भी बता बता दूंगा अगर आपको जानना है तो। फिर सुपर thanks super sticker जो आप लाइव स्ट्रीम वगैरह करते हैं उसमें अगर सुपर चैट सुपर स्टिकर अगर आपको लेना है तो यहाँ पे supers का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे इसको अभी एनेबल करना है, फिलहाल मैं अभी इसको एनेबल नहीं कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप इसको सेम तरीका है इसको एनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पूरा डिटेल मिल गया कि अगर आप अपने YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं 4000 घंटे के थ्रू, तो यहाँ पे जब आपका चैनल मोनेटाइज होगा तो आपको एक एक करके आपको वीडियोज़ का ऐड जो है उसको एनेबल करना है, फिर शॉर्ट फीड का ऐड है ऑन करना है, फिर membership को एनेबल कर सकते हैं, फिर यहाँ पे सुपर चैट सुपर थैंक्स को भी आप एनेबल कर सकते हैं, जिससे आपका अलग अलग सोर्स से यहाँ पे अर्निंग होता है। तो ये पूरा डिटेल मैंने आप लोगों को बताया YouTube के Monetization Policy से रिलेटेड है। और इसमें नया अपडेट जो भी था वो पहले भी मैंने YouTube चैनल मोनेटाइज किया अपना the smart series चैनल जिस पे आप वीडियो देख रहे हैं, तो उसमें ये सारा तरीका नहीं था। उसमें जैसे मोनेटाइज हो जाता है ऑटोमेटिक यहाँ पे अब डायरेक्ट जाकर आप सारे वीडियोज़ का मोनेटाइजेशन एनेबल कर सकते हैं, कोई भी आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट नहीं करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह एक्सेप्ट करना, फिर यहाँ पे आप अपने वीडियोज़ का मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते हैं। तो जो भी डिटेल था बताया है। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक करना और ऐसे YouTube से रिलेटेड वीडियोज़ देखने के लिए आपको इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों अब चलिए मिलता है जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।